अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब अच्छे से होंगे। आज का जो वीडियो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है for class tenth, eleventh and class twelfth students के लिए, ठीक है। तो इसमें अगर हम देखेंगे आप लोगों के एग्जामिनेशन फार्म्स की जो एलिजिबिलिटी है वो हम डिस्कस करेंगे। बाकी लिंक कब एक्टिवेट होगी और लास्ट डेट कब होगा वो भी हम इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। ये जो वीडियो है अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी अवेयर हो जाए रिगार्डिंग दिस, ठीक है। तो अगर हम क्लास टेंथ की बात करेंगे, पहले उन्होंने लिखा है कि कैंडिडेट्स विद फाइव सब्जेक्ट्स, ठीक है, उनका जो फीस स्ट्रक्चर रहेगा वो रहेगा एलेवन हंड्रेड एटी रुपीज़, ठीक है। अगर किसी का एडिशनल सब्जेक्ट है, पाँच के बाद कोई सब्जेक्ट है, उनका जो फीस स्ट्रक्चर रहेगा वो रहेगा वन थ्री नाइन ज़ीरो, यानी कि थर्टीन हंड्रेड नाइन्टी, ठीक है। लिंक जो ओपन होगी वो होगी eighteen ten two zero twenty four, आज डेट है सिक्सटीन और एटीन से ये लिंक जो है वो एक्टिवेट हो जाएगी। और जो क्लोजिंग डेट है वो है one eleven two zero twenty four, यानी कि फर्स्ट नवंबर टू ज़ीरो ट्वेंटी फोर, ठीक है। उसके बाद अगर हम देखेंगे, अगर किसी स्टूडेंट ने इस डेट तक यानी कि फर्स्ट नवंबर तक किसी ने फार्म सबमिट नहीं किया है, उसके बाद उसका फीस स्ट्रक्चर, फ़ी में इजाफा हो जाएगा, जिसको हम बोलते हैं लेट फ़ी, ठीक है। लेट फ़ी कितना बनता है वो आप देख सकते हैं यहाँ से, सेवन हंड्रेड सेवेंटी प्लस जो अपना फ़ी है वन वन एट ज़ीरो, टोटल फ़ी बनता है वन नाइन फाइव ज़ीरो। इसका जो लास्ट डेट है वो है अलेवन नवंबर टू ज़ीरो ट्वेंटी फोर। उसके बाद भी अगर किसी स्टूडेंट ने फार्म सबमिट नहीं किया है तो उसका जो फीस स्ट्रक्चर बनेगा लास्ट में वो बनेगा थ्री वन सिक्स फाइव, ठीक है, अ, अगले दस दिन के लिए। उसका जो लास्ट डेट रहेगा वो रहेगा ट्वेंटी वन नवंबर टू ज़ीरो ट्वेंटी फोर। मेरी सजेशन है आप ज-, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आप फार्म सबमिट कीजिए, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करेंगे क्लास अलेवंथ और क्लास ट्वेल्थ की, उनका जो नॉर्मल फी रहेगा वो रहेगा कैंडिडेट्स विद फाइव सब्जेक्ट्स, ठीक है, उनका फीस स्ट्रक्चर रहेगा one three six five plus two two zero, that is one five eight five. उसकी जो लिंक ओपन होगी वो होगी एटीन टेन टू ज़ीरो ट्वेंटी फोर, यानी कि दो दिन के बाद। और जो क्लोजिंग डेट है वो है फर्स्ट नवंबर टू ज़ीरो ट्वेंटी फोर, सेम ही है। उसके बाद अगर किसी का एडिशनल सब्जेक्ट है उसका फ़ी बनता है एटीन हंड्रेड थर्टी। उसके बाद अगर किसी ने फार्म सबमिट नहीं किया है फर्स्ट नवंबर तक, उसका जो लेट फ़ी चढ़ेगा वो चढ़ेगा फर्स्ट टेन डेज़ के लिए, अ, two thousand, two thousand three hundred fifty five. उसका जो लास्ट डेट रहेगा वो रहेगा अलेवन नवंबर टू ज़ीरो ट्वेंटी फोर। उसके बाद अगले और दस दिन के लिए आपका जो लेट फ़ी चढ़ेगा वो चढ़ेगा थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड सेवेंटी रुपीज़ और जो लास्ट डेट है वो है ट्वेंटी वन नवंबर टू ज़ीरो ट्वेंटी फोर। इन स्टूडेंट्स के लिए भी मेरी सजेशन है कि आप फार्म जल्दी सबमिट कीजिए, जो कि फर्स्ट नवंबर आपका डेट है, ठीक है। बाकी अगर कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी आप कमेंट सेक्शन में बोल सकते हैं। और जो पीडीएफ है ये, ये आपको डिस्क्रिप्शन से लिंक मिलेगी, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। मेरी Telegram Channel आप ज्वाइन कीजिए, उसमें मटेरियल सेंड करना स्टार्ट करेंगे, अ, विद इन नो टाइम, ठीक है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।